Welcome to my YouTube channel science tech. आज की इस वीडियो में हम एक मशरूम के बारे में चर्चा करेंगे, एक ऐसे मशरूम के बारे में डिस्कस करेंगे जो रात के अंधेरे में इलेक्ट्रिक बल्ब के जैसा चमकता रहता है। ऐसा लगता है कि जैसे कोई इलेक्ट्रिक बल्ब जल रहा है, वैसे इस, इससे लाइट निकलती रहती है। तो इस मशरूम के बारे में देखेंगे, इसका क्या-क्या फैक्ट होता है, इसके बारे में जानेंगे। वैसे तो भारत में मशरूम की बहुत सारी स्पेसीज पाई जाती है, जिसमें कुछ स्पेसीज का यूज खाने में होता है तो कुछ जो होती है विषैली होती हैं। मशरूम जो होता है एक कवक होता है। मशरूम की बारह सौ स्पेसीज पाई जाती हैं, जिसमें केवल दो सौ ही खाने के योग्य होती हैं। मशरूम में protein, vitamin C, vitamin B, vitamin D, copper, potassium, phosphorus, selenium, phytochemical और एंटीऑक्सीडेंट जैसे न्यूट्रिएंट पाए जाते हैं, जो हमारी बॉडी को कई सारी स्वास्थ्य समस्याओं से बचाने में हेल्प कर सकते हैं। पूर्वोत्तर भारत, पूर्वोत्तर भारत को नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं। इंडिया के मैप में जो नॉर्थ ईस्ट वाला पोर्शन है उसको पूर्वोत्तर भारत बोला जाता है। उसमें कई सारे स्टेट आते हैं, जैसे कि असम, अरुणाचल और Meghalaya, त्रिपुरा, मणिपुर, नागालैंड। ये पूर्वोत्तर भारत का पार्ट है। पूर्वोत्तर भारत के जंगलों में मशरूम की एक ऐसी स्पेसीज का खोज किया है जिस, जिससे लाइट निकलती रहती है। ये जो है स्फेरिकल पोर्शन में जो घेरा है ये पूर्वोत्तर भारत को शो किया है। भारत और चीन के वैज्ञानिकों की एक टीम ने असम जो है नॉर्थ ईस्ट का पार्ट है, नॉर्थ ईस्ट का एक स्टेट है, असम में मानसून के महीनों में इस मशरूम को ढूँढने की परियोजना स्टार्ट की थी। ये मशरूम रात के अंधेरे में हल्के नीले, हरे और बैंगनी रंग के लाइट के जैसा चमकता हुआ दिखाई देते हैं। मशरूम की इस प्रजाति का नाम रोरीडोमिज फाइलोस्टैचिडस है, जिसमें रोरीडोमिज जो है इसका जीनस नेम है और फाइलोस्टैचिडिस जो है इसका स्पेसीज नेम है। फाइलो मीन्स प्लांट होता है, पौधा होता है, और माइसिज मीन्स कवक जाल होता है। ये इसका साइंटिफिक नेम है इस मशरूम का।
इस मशरूम को बायोलुमिनेसेंस मशरूम भी कहते हैं। बायोलुमिनेसेंस का मतलब होता है ऐसे बायोलॉजिकल सब्सटेंस जो लाइट को इमिशन करते हैं। मतलब बायो मीन्स बायोलॉजिकल सब्सटेंस होगा, लुमिनेसेंस मतलब ऐसे सब्सटेंस जो लाइट का इमिशन करते हैं। ये मशरूम रात के अंधेरे में हल्के नीले, हरे और बैंगनी रंग के जैसा चमकते हैं। यहाँ के लोकल लोग इसको electric mushroom नाम दिया है। ये मशरूम पहली बार अगस्त के महीने में खासी हिल्स के झरने में देखा गया था। खासी हिल्स Meghalaya में है। स्टीव एक्सफोर्ड एक फोटोग्राफर थे, इन्होंने इस मशरूम का चमकने का वीडियो बनाया था। मशरूम में लाइट प्रोड्यूस करने और उत्सर्जित करने का जो बायोलुमिनेसेंस की प्रॉपर्टी होती है, मशरूम में लूसीफेरेज नाम का एक एंजाइम होता है। ये लूसीफेरेज नामक एंजाइम ऑक्सीजन के प्रेजेंस में लाइट का एमिशन करता है। मीन्स ये मशरूम में लूसीफेरेज एंजाइम होगा जो ऑक्सीजन से रिएक्शन करके लाइट का एमिशन करता है। कुनमिंग इंस्टीट्यूट ऑफ बॉटनी के माइकोलॉजिस्ट, माइकोलॉजिस्ट जो होता है जो फंजाई का शोध करते हैं, कवक पे शोध का काम करते हैं। तो ये समंथा करुणारत्ने ने बताया कि हमारी टीम ने देखा है कि यह मशरूम के केवल डंठल वाला पार्ट ही चमकता है, जिससे यह एक नई स्पेसीज बन गई है। यह खोज इसलिए इम्पोर्टेंस है कि भारत में इस टाइप की कुछ और भी, भी किस्में पाई जाती हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगर हमारा कंटेंट आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब। ये जो है इंडिया का मैप है, इसमें जो नीचे वाला हिस्सा है, नीचे वाला पोर्शन, इसमें वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट को शो किया गया है। तो वेस्टर्न घाट को पश्चिमी घाट बोलते हैं, इसमें दो और पूर्वी घाट को ईस्टर्न घाट बोलते हैं। इसमें एक स्पेसीज खोजी गई, खोजी गई है, जिसमें कुछ को महाराष्ट्र और गोवा में देखा गया है। तो please like and subscribe. Thank you.